हाँ जी दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है आप सभी के। मैं अमन आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ A.B Guruji channel में। और यहाँ पे दोस्तों आप लोगों के साथ में एक नया प्रीमियर मैं लेकर आ गया हूँ, तो जल्दी से अर्जुन मेरे साथ में लाइव जुड़ जाएंगे। और हाँ, आते ही जो काम आप लोगों ने करना है वो इस वीडियो को लाइक करने का। यहाँ पे आज हमारे पास में जो स्टडी का दिन है वो है 73वां। इससे पहले वाले 72 दिनों की क्लासेज अगर आपने नहीं लगाई तो कोई चिंता की बात नहीं है। 72 दिनों की क्लासेज को मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया और उस प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है। यहाँ पे Paper-2 की भी फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग दी जा रही है, उसके भी बहुत सारे लेक्चर लगाए जा चुके हैं, उन सब लेक्चर मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन को जरूर देख लेना और इन प्लेलिस्ट का फायदा जरूर ले लीजिएगा जी। JRF की ओर हम भाग रहे हैं, Dream Our JRF परेशान है, आप लोगों ने नारा दिया है। इस नारे के पीछे बहुत से स्टूडेंट दिलो जान से लगे हुए हैं। इस चीज़ का अनुभव मैं रोज करता हूं जब चैट ग्रुप में जाता हूं, बहुत से स्टूडेंट जो हैं वो काफ़ी अच्छे से वहां पर तैयारी कर रहे हैं। हायर एजुकेशन का आज हमने कोठारी कमीशन को डिस्कस करना है। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने आपको राधा कृष्णन कमीशन कंप्लीट करवा दिया है, तो अगर आपने उन लेक्चर्स को नहीं देखा है तो जल्दी से उन लेक्चर्स को देख लीजिएगा। आपके लिए हायर एजुकेशन की अलग से प्लेलिस्ट डाल दी है और उसका लिंक स्क्रीन पर टाइप करेंगे तो राइट अपर कॉर्नर में व्हाइट कलर का आई बटन है, वहां पर देखने को मिल जाएगा। A.B Guruji channel का नाम है। यहाँ पे हमने फेसबुक पे ग्रुप बना रखा है जिसका नाम है Target JRF June 2022 with AB Guruji. इस फेसबुक ग्रुप को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेलीग्राम का ग्रुप है A.B Guruji नाम का, इन ग्रुप्स को आप लोग जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे आपके लिए MCQs और यहाँ पे क्विज आपके लिए हर दिन शेयर की जाती है, जिसका आप बखूबी फायदा ले सकते हैं। फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए रखा जाता है। इस क्वेश्चन में, इस MCQs में, इस क्विज में अगर आपको कोई परेशानी आती है तो इस ग्रुप के अंदर आके आप उसके बारे में डिस्कशन कर सकते हैं। डिस्कस और नोट्स का ये बेसिकली ग्रुप है और ये एक स्पेशल ग्रुप है, इसलिए इसके हिस्सेदार बनने के लिए आपको हमें ऊपर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करना होगा। सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा बेल आइकन के साथ में, ताकि जैसे ही चैनल लाइव आए कोई भी वीडियो अपलोड करे उसका नोटिफिकेशन आपको पहुंच पाए। इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट के लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नहीं, मैंने आपको पहले ही बता दिया था। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, प्रेम प्यार से राधे राधे बोलकर हम आगे की ओर बढ़ जाते हैं। ये जो स्क्रीन पर आप ऊपर की ओर डॉक्यूमेंट जाते हुए देख रहे हैं, ये वो डॉक्यूमेंट है जो इससे पहले हायर एजुकेशन की क्लास में मैंने आपको कंप्लीट करवा दिया है। तो आप उनको जरूर देख लीजिएगा जी। आपको काफी सारे हमने कंप्लीट करवा दिए हैं। ICT complete हो गया है, डाटा इंटरप्रिटेशन हो गया है, टीचिंग एप्टीट्यूड हो चुका है और भी बहुत सारे logical reasoning, mathematical reasoning, aptitude, बहुत सारे लेक्चर्स, बहुत सारी यूनिट्स हमने कंप्लीट कर ली है, तो उनका आप फायदा जरूर ले लीजिएगा जी। ठीक है सर, हम ले लेंगे, कोई चिंता की बात नहीं है। प्रेम प्यार से हम आगे की ओर बढ़ जाएंगे। और आज हमारे पास में बहुत ही मजेदार, बहुत ही बढ़िया, बहुत ही इंटरेस्टिंग, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है जी, Kothari commission. Dear Kothari commission, पिछले दिनों मैंने आपके साथ में राधा कृष्णन कमीशन डिस्कस किया था, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट था। और उसके बाद में कोठारी कमीशन हमारे पास में मैंने आपको यूनिट करवाई थी 10वीं, जिसमें दूसरा पॉइंट हमारे पास में था पोस्ट इंडिपेंडेंट इंडिया हमारे पास में क्या इनिशिएटिव लिए गए हैं हायर एजुकेशन के अंदर, क्या चीज है हायर एजुकेशन में, मतलब खास तौर पे क्या किया गया इंडिपेंडेंस के बाद में। तो उसमें राधाकृष्णन कमीशन तो इंपॉर्टेंट था ही, कोठारी कमीशन भी इंपॉर्टेंट है, और भी इन बिटवीन काफी कमीशन बनी थी, लेकिन वो आप खुद से पढ़ सकते हो, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट मुझे नहीं लगती है। डिस्कस करने वाली जो कमीशन थी वो कोठारी कमीशन यहाँ पर है और राधाकृष्णन पहले ही कर लिया है, तो मैं इसके बारे में आज सेपरेट लेक्चर लेकर आया हूँ, इतना इंपॉर्टेंट है। नेशनल एजुकेशन कमीशन, हाँ जी पहला क्वेश्चन बन गया जी, पहली लाइन पढ़ते ही पहला क्वेश्चन बन गया। कोठारी कमीशन का दूसरा नाम है नेशनल एजुकेशन कमीशन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और एग्जाम में पूछा जा सकता है। आगे बढ़ा जी 1964 टू 1966, ये लो जी दूसरा क्वेश्चन आपके लिए बन गया। ये लो जी पहला क्वेश्चन, ये दूसरा क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें लिखकर लाया हूं। आप अगर गूगल के ऊपर, विकिपीडिया के ऊपर कोठारी कमीशन लिखोगे या किसी वेबसाइट पे जाके कोठारी कमीशन सर्च करोगे तो बहुत ज्यादा मैटर मिल जाएगा जी। आपके लिए छांट कर UGC NET के हिसाब का मैटर लेकर आया हूँ, काफी मेहनत करके आया हूँ भैया। इस मेहनत को देखते हुए आपने वीडियो को लाइक करके शेयर करने का काम जरूर करना है। अभी भी बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जहां तक हम नहीं पहुंच पाए हैं और हमारे पास में इतना फंड नहीं है कि हम इतनी भारी एडवर्टाइजमेंट करवा लें, तो आपको ही हमारा साथ देना पड़ेगा डियर, क्योंकि हम आपका साथ 27 जनवरी से लगातार दे रहे हैं। रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको निभानी पड़ेगी, लाइक करके शेयर करने का काम जरूर करना है सभी फेसबुक और व्हाट्सएप के एजुकेशनल ग्रुप में, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक हमारा चैनल पहुंच पाए, उन्हें भी पता लगे कि A.B Guruji नाम का ऐसा यूट्यूब चैनल जो फ्री में कोचिंग उनको दे रहा है। Popularly known as Kothari commission, ये लो जी इसका दूसरा नाम था, ये तो मैंने आपको पहले ही बता दिया। Was an ad hoc commission, हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ये एक एडहॉक कमीशन था डियर, खास तौर पे किसी मोटिव के लिए बनाया गया है। Set up by government of India to examine, क्या चीज करने के लिए, all aspect of educational sector in India. हाँ जी हाँ जी हाँ जी, यहाँ पर एक और क्वेश्चन बन गया डियर, जो राधाकृष्णन कमीशन था खास तौर पे हायर एजुकेशन को रिव्यू करने के लिए बनाया गया था, और ये all aspect of educational sector dear काफी इंपॉर्टेंट चीज है। दोनों कमीशन को साथ साथ में रखो और फिर बात समझ में आएगी। दोनों में डिफरेंशिएट आपको करना आना चाहिए, डिफरेंशिएट कर सको, इसके लिए ये सब मेहनत आपके लिए मैं कर रहा हूँ। ठीक है सर, बात समझ में आ रही है। एजुकेशन सेक्टर के सारे एस्पेक्ट पे काम करेगा कोठारी कमीशन, 1964 से 66 तक काम कर रहा है। To evolve a general pattern of education and to advise guideline and policies for development of education in India. हाँ जी हाँ जी हाँ जी, देखिए ऊपरी तौर पर अभी मैं आपको बताता हूँ, इंडिया में हमारे पास में एजुकेशनल सिस्टम जो है वो खास तौर पे अगर बात करें तो दो प्रकार की है, एक नॉर्दर्न इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है, एक साउथ इंडिया का एजुकेशन सिस्टम है। तो उन दोनों के बीच में डिफरेंस ना रहे, दोनों के बीच में किसी भी तरीके से कम्युनिकेशन हो जाए, दोनों के बीच में सामंजस्य बैठ जाए, इसी के लिए यहाँ पर कुछ इनिशिएटिव लिए जाने चाहिए थे। अब देखने यह है कि दोनों के बीच में सामंजस्य बिठाने के लिए क्या इनिशिएटिव लिए गए, आगे जाके आपको पता लगेगा। ऊपरी तौर पर बताया अभी तो मैंने आपको। It was formed on 14th July 1964। ये लो जी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन गया आपके लिए। Under the chairmanship of Daulat Singh Kothari या फिर DS Kothari आप इसे बोल सकते हैं। बात समझ में आ गई क्या? फुल फॉर्म याद कर लेना डियर, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब राधा कृष्णन कमीशन करवाया था उसका दूसरा नाम मैंने आपको क्या बताया था? हाँ, मेरी तो याददाश्त बहुत कमजोर हो चुकी है डियर। पिछले दिनों जब मैं चैट ग्रुप में आया था तो हमारी स्टूडेंट ने बोला था कि सर आपके बादाम खत्म हो गए हैं क्या? तो हाँ, मेरे बादाम खत्म हो गए हैं और मैं भूल गया हूँ कि राधा कृष्णन कमीशन का दूसरा नाम क्या बताया था। मुझे जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताएंगे डियर। हाँ, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। चलो जी, उम्मीद करता हूं आप सभी ने बता दिया होगा। यूईसी उसका दूसरा नाम था, university education commission. Kothari commission का दूसरा नाम नेशनल एजुकेशन कमीशन, ये आपको खास तौर पे याद होने चाहिए। डीएस कोठारी यहाँ पर इसके चेयरमैन थे, इसीलिए इनकी कास्ट पर ही इस कमीशन का नाम रख दिया गया था। वहां पे सर्वपल्ली राधाकृष्णन थे, उन्हीं की कास्ट के नाम पर उसका नाम रख दिया गया था, राधाकृष्णन कमीशन। बात समझ में आ रही होगी? जी हाँ sir. Then chairman of university education commission, उस समय में यूजीसी के चेयरमैन थे। The commission begins its task on 2 of October 1964। 2 अक्टूबर 1964 को इसने काम करना शुरू कर दिया था। चेयरमैन डीएस कोठारी मैंने आपको बता ही दिया था। In this commission, 5 foreign expert from USA, UK, USSR, France and Japan were taken. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। USSR Soviet union उस समय में होती थी, खैर अभी के लिए रशिया नाम आप याद रख सकते हैं, कोई चिंता की बात नहीं है। कुल मिला के इस कमीशन के अंदर 17 लोग थे, ठीक है ना। 15 तो हमारे पास में मेंबर थे और 2 यहाँ पे हमारे पास में सेक्रेटरिएट थे, ठीक है ना, सेक्रेटरिएट थे और 15 मेंबर्स थे। इन 15 मेंबर में से 5 जो थे वो फॉरेन के एक्सपर्ट यहाँ पर उठाए गए थे। अब ये जो 17, 2 और 5 मैंने आपको बताया है, ये आपने कॉपी में लिख लेना है, हो सकता है एग्जाम में क्वेश्चन पूछ ले। तो मेरे को याद आ गया तो मैंने यहाँ पे लिख दिया, और मेरे ख्याल से मैं लिख कर नहीं लाया इसे डॉक्यूमेंट में, भूल गया लिखना, तो चलो कोई बात नहीं, मैंने वर्बली आपको बता दिया है। 5 देश आपको खास तौर पे याद रखने हैं, USA, UK, USSR, France and Japan. 5 expert थे यहाँ। ठीक है सर, सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर, एक भी नहीं छोड़ना आप लोगों ने। ठीक है सर, नहीं छोड़ेंगे, वादा कर देते हैं। The term of reference of the commission was to formulate the general principle and guideline for the development of education from primary level to highest, primary level to highest, most important है dear। नीचे से लेके ऊपर तक सारी एजुकेशन के सिस्टम को इन्होंने रिव्यू करना है। And advise the government on a standardized national pattern of education in India. National pattern की बात कर रहे हैं डियर, यानी one nation one education system. यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज है आप लोगों के लिए। The medical and legal studies were excluded from the purview of the commission. यहाँ पे मेडिकल और लीगल स्टडीज को यहाँ पे एक्सक्लूड कर दिया गया डियर इस कमीशन से। ये चीज आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट।
ठीक है ना। बात समझ में आ रही होगी सभी को? जी हाँ सर, बात समझ में आ रही है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये भी बन सकता है, स्टैंडर्डाइज वाला भी बन सकता है, 5 ये फॉरेन वाले सदस्य थे इसका भी बन सकता है, और सारे क्वेश्चन बन सकते हैं। येलो बैकग्राउंड करके लाया हूं और इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीजें आपके लिए लेकर आया हूं जिनके क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं, तो कोई भी चीज आपने छोड़नी नहीं है। बाकी थोड़े टाइम के बाद में मैं आपको सारे पेंडिंग नोट्स अपने टेलीग्राम ग्रुप के अंदर प्रोवाइड करवाने वाला हूं, उसमें कोई चिंता की बात नहीं है, ठीक है ना। हाँ जी, the tenancy of the commission was from 1964 to 1966। ये लो जी, 64 से 66 तक इस कमीशन ने काम किया था। And the report was submitted by the commission on 29 June 1966। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ठीक है ना। 24 जून 1966 को इसने रिपोर्ट जमा करवा दी थी। अब रिपोर्ट जमा करवाई तो उसमें नाम क्या था रिपोर्ट का, वो आपको पता होना चाहिए। एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है डियर, एग्जाम में पूछा जाएगा ही जाएगा, ऐसा लिख लो। और मैं क्या बोलूं आपको, इतना इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में देखने को मिलेगा ही मिलेगा। रिपोर्ट का नाम, कोठारी कमीशन की रिपोर्ट का नाम एजुकेशन एंड नेशनल डेवलपमेंट, बात समझ में आ रही है ना। और कोठारी कमीशन का दूसरा नाम नेशनल एजुकेशन कमीशन। सर बार बार रिपीट क्यों कर रहे हो सर आप? अरे इसलिए रिपीट कर रहा हूं क्योंकि स्टूडेंट हल्के में ले लेता है डियर, चाहे मुझे 5 बार बोल के मेरा गला दुखाना पड़ जाए, लेकिन आपको रटवा के छोड़ूंगा, ये वादा है मेरा। इसके लिए बार बार बोलता हूँ कि मैं इतनी मेहनत करता हूँ तो कम से कम स्टूडेंट समझ तो जाए, इसके लिए बार बार बोल रहा हूँ डियर। हाँ चलो ठीक है सर, ठीक है ठीक है। The opening sentence of the commission, the destiny of India is being shaped in her classroom. हाँ जी हाँ जी हाँ जी, ये भी इंपॉर्टेंट है डियर। अब ओपनिंग सेंटेंस था कमीशन का ये, अब ये आपसे पूछा जा सकता है एग्जाम में, line they the, the destiny of India is being shaped in her classroom, बताओ ये कौन सी कमीशन की ओपनिंग लाइन थी? तो आपको पता होना चाहिए ये राधा कृष्णन की थी। जल्दी से बताओ राधा कृष्णन की थी क्या? हाँ कमेंट बॉक्स में बताओ राधा कृष्णन की थी? नहीं सर ये तो कोठारी की थी। हाँ जी हाँ जी हाँ जी, बहुत बढ़िया, जाग रहे हैं सभी स्टूडेंट। चलो जी, denotes the value of education that determine the level of prosperity, welfare and future of the country। काफी इंपॉर्टेंट है सर, काफी इंपॉर्टेंट है, हम समझ गए सर आपकी बात। जी हाँ, समझने में ही भलाई है। हाँ, और आज ये बताओ कि अटेंडेंस लगा ली क्या आप सभी ने, या भूल गए हो? अटेंडेंस लगाओ डियर, अटेंडेंस के बिना काहे का मजा आएगा, अटेंडेंस बहुत जरूरी है। हाँ, अटेंडेंस लगाना शुरू कर देंगे डियर। अब मेन फीचर की बात करते हैं। वैसे तो जो चीजें मैंने आपको बताई सारी मेन ही थी, लेकिन मेन फीचर्स अलग से हेडिंग लेकर आया हूं मैं आपके लिए, ताकि और ज्यादा आपका ध्यान इस पर चला जाए। It try to cover every field and aspect of the entire education system। मैंने आपको बता दिया, एक बार फिर से यहाँ पे खास तौर पे लिख दिया।
Its firm belief that education is the most powerful instrument of national development. हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर ये कहा जा सकता है। और यहाँ पर मुझे एक और बात आपके लिए याद आ गई डियर। देखिए क्या है कि अब मैं यहाँ पर आपको नेट के एग्जाम की तैयारी करवा रहा हूँ, तो मेरे पास में काफी एक्सपीरियंस है क्योंकि मैं काफी सालों से नेट के कोचिंग स्टूडेंट्स को दे रहा हूँ। और यहाँ पे क्या मैं देखता हूँ कि स्टूडेंट जो है वो खुद से प्रिपेयर करता है, चलो कोई बात नहीं प्रिपेयर करे। सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टूडेंट के साथ में तब आती है जब उसे ये नहीं पता लगता कि नेट के एग्जाम का दायरा जो है वो कहाँ तक सीमित है। एज अ टीचर मैं स्टूडेंट को चाहता हूं कि वो पढ़े, अच्छे तरीके से पढ़े, लेकिन जब वो दायरे से बाहर चला जाता है ना और वहां पर जाके मेहनत करनी शुरू कर देता है, तो ये मुझे बहुत ज्यादा बुरी चीज लग जाती है। अब मैं इतना समय नहीं दे पाता हूँ स्टूडेंट को, फिर भी मैं यहाँ पे फ्री एजुकेशन देता हूँ, पूरे दिन का 3 घंटा मैं आपके लिए यहाँ पे इन्वेस्ट करता हूँ। और उसके बावजूद भी कई बार ऐसे केसेस मेरे सामने आते हैं जब स्टूडेंट का मुझे पता लगता है कि स्टूडेंट जो है वो दायरे से बाहर की चीजें करनी शुरू कर चुका है। मुझे नहीं पता वो किस कारण से करता है, लेकिन एक मुख्य कारण यहाँ पर क्या है, मुख्य कारण ये है कि वो गलत लोगों के हत्थे चढ़ चुका है। वो गलत लोग क्या करते हैं, अपनी एक्सपर्टाइज दिखाने के लिए, अपना मतलब बेस्ट दिखाने के लिए, अपने आप को थोड़ा एक्स्ट्रा स्किल वाला दिखाने के लिए स्टूडेंट के साथ में ऐसे क्वेश्चंस भी डिस्कस कर लेता है जो नेट के एग्जाम के लिहाज से इंपॉर्टेंट नहीं होते, बस वो अपनी स्किल को जाहिर करने के लिए इंपॉर्टेंट कहे जा सकते हैं। जैसे मान लो मैं आपके साथ में कोई क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ जिसका आंसर आप नहीं निकाल पाएंगे, और उसका आंसर मैं आपको अगर बता दूंगा तो मैं तो आपकी नजरों में बड़ा हो जाऊंगा ना कि वाह भाई वाह सर, आपने तो क्या बढ़िया ट्रिक लगाई और ऐसे हो गया, वो है, ये है, वो है। इससे मैं अपनी तो इमेज बना लूंगा, लेकिन आपके पक्ष में क्या नुकसान इसका हो जाएगा कि आप समझेंगे कि ऐसे क्वेश्चन एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी है और आप ऐसे क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना शुरू कर दोगे जबकि वो आपके लिए जरूरी होते ही नहीं है। तो इन दिनों मुझे ये समस्या देखने को मिल रही है। अभी मैं इस समस्या पर वर्क कर रहा हूँ डियर, तो आने वाले समय में हो सकता है कोई सोल्यूशन मैं आपके लिए लेकर आऊँ, तो आप मेरे साथ में बने रहिएगा, चिंता मत कीजिए। और आपकी हर एक प्रॉब्लम मैं अपनी प्रॉब्लम समझता हूँ और इसीलिए इस पर वर्क कर रहा हूँ डियर, चिंता मत करना आप। हाँ, लेकिन इशारों में मैंने आपको बता दिया है कि बचना है आपने ऐसे लोगों से जो आपको कुछ उलूल जुलूल चीजें कराकर अपने आप की इमेज बनाने की कोशिश करते रहते हैं। ठीक है ना? ठीक है सर, समझ गए हैं हम बात। आपके एक पैराग्राफ और लेकर आया हूँ जी, ये सारा पैराग्राफ आपने 3-4 बार पढ़ना है जब मैं आपको ये डॉक्यूमेंट अपलोड कराऊंगा। ठीक है सर, ठीक है। One of the main recommendation of the commission was standardization of education system on 10+2+3 pattern. ये काफी इंपॉर्टेंट है। एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है कि 10+2+3 पैटर्न कौन सी कमीशन ने दिया था, तो आपके पास में आंसर होना चाहिए कोठारी कमीशन ने दिया था। Across the country It advised that pre-primary education which had different names such as kindergarten, Montessori and pre-basic. अब यहाँ पे देखो प्री प्राइमरी के तीन अलग अलग नाम है, अलग अलग जगह पे अलग अलग नाम यूज किए जाते हैं, आप सभी ने भी इनका नाम सुना होगा। Should be renamed as pre primary. अब तीनों को एक ही नाम किया जाना चाहिए, pre primary, and primary education renamed as lower primary.
To be up to the fourth standard, अब चौथी क्लास तक प्री प्राइमरी इसका नाम हो जाना चाहिए, ये यहाँ पर खास तौर पे बताया गया है। It further classified that schooling as upper primary and higher primary and high school up to standard 10. The undergraduate education was identified as 11th and 12th standard undergraduate level under the name higher secondary and pre-university। अब 11th और 12th को यहाँ पर हायर सेकेंडरी और प्री यूनिवर्सिटी कहा जा सकता है। अभी पैराग्राफ समझ में नहीं आएगा तभी मैंने कहा था 3-4 बार इसको आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है ना। ब्रीफिंग करके आपके लिए लेकर आया हूँ। करिकुलम क्या है यहाँ पर देखो, इन्होंने वैसे तो कमीशन के अंदर पाठ्यक्रम भी बता दिया था, लेकिन आपके लिए पाठ्यक्रम जरूरी नहीं है, इसलिए मैं आपके लिए ब्रीफिंग करके लाया हूँ। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर क्या है, लोअर Primary Level यानी कि 1 से लेकर 4 तक की क्लास, यहाँ पर क्या है, एक लैंग्वेज को यहाँ पर बताया गया है, और वो एक लैंग्वेज कौन सी चूज की जाएगी, मदर टंग को इस्तेमाल किया जाएगा। मैंने आपको शुरुआत में बताया था कि यहाँ पर अपने पास में इंडिया जो है वो नॉर्दर्न इंडिया है और साउथ इंडिया है, ठीक है ना। यहाँ पे सबसे बड़ा एजुकेशन को लेकर घोलमोल चलता था, तो मैं आपको बताता हूँ किस तरीके से। इन्होंने बताया कि 1 से लेकर 4 तक जो लोअर Primary Level है वहां पे नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया दोनों अपने अपने मदर टंग को ले लेंगे। उस वक्त में क्या हुआ, नॉर्थ इंडिया वालों ने मैक्सिमम लोगों ने हिंदी ले ली, और जब साउथ वालों की बात आई तो यहाँ पर आप जानते हैं अलग अलग लैंग्वेज चलती है, कन्नड़ है, मलयालम है, तमिल है, तेलुगु है, ये अलग अलग इन्होंने अपनी ले ली लैंग्वेज मदर टंग में रूप में। उसके बाद में आगे की ओर बढ़े, जब यहाँ पर हमारे पास में हायर Primary Level लेकर आए जो 5 से 8 क्लास का था, उन्होंने देखा भाई नॉर्थ इंडिया और साउथ इंडिया के बीच में कम्युनिकेशन कैसे होगा। नॉर्दर्न इंडिया वालों ने तो हिंदी ले ली और साउथ इंडिया वाले अपनी लोकल लैंग्वेज में है, यानी मतलब मदर टंग में यहाँ पे लोकल लैंग्वेज, रीजनल लैंग्वेज या आप जो भी कहना चाहो वो कह सकते हो, तो ये यहाँ पर ले लिया गया था। उसके बाद इन्होंने कहा कि भाई ऐसा तो नहीं होना चाहिए। फिर उन्होंने क्या किया, टू लैंग्वेज कॉन्सेप्ट लेकर आए। कहते कि एक तो मदर टंग ले लो और दूसरा जो है वो नेशनल वाली ले लो, आप जो लेना चाहो। तो ऐसे में यहाँ पर क्या हुआ कि यहाँ पर हिंदी के साथ साथ में अब इन्होंने इंग्लिश को लेना शुरू किया। इन्होंने क्या किया है, इंग्लिश को ले लिया और यहाँ पर इन्होंने फिर से यहाँ पर भी इंग्लिश को ले लिया। अब जाकर आप जानते हैं कि जब इन्होंने इंग्लिश को ले लिया और इन्होंने इंग्लिश को ले लिया तो अब यहाँ पे कम्युनिकेशन आपस में हो सकता था। यहाँ पर अब साउथ वाला टीचर नॉर्थ वाले स्टूडेंट को पढ़ा सकता था, नॉर्थ वाला टीचर साउथ वाले स्टूडेंट्स को पढ़ा सकता था, साउथ वाले स्टूडेंट्स नॉर्थ में आके पढ़ सकते थे और नॉर्थ वाले स्टूडेंट साउथ में जाके पढ़ सकते थे। तो ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर आ गई थी। अब एक और यहाँ पर दिक्कत आ गई भी कि भाई अब इंग्लिश ले लेंगे तो इंग्लिश तो सही नहीं रहेगी जी, कुछ और भी इसके अंदर कॉन्सेप्ट करना चाहिए। तो इन्होंने क्या किया, 9th 10th के अंदर 3 लैंग्वेज कॉन्सेप्ट इंट्रोड्यूस कर दिया जी। कहते कि एक मदर टंग कर दो, दूसरी इंग्लिश कर दो और तीसरा जो है एक और अनदर लैंग्वेज कर दो। तो नॉर्दर्न वालों ने क्या किया, यहां पर इन्होंने तीसरी लैंग्वेज के रूप में संस्कृत को उठा लिया।
देखो जी, बड़ी कमाल की चीज है आप लोगों के लिए। संस्कृत को उठा लिया और यहाँ पर इन्होंने फिर से वही तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, ये सब लैंग्वेज फिर से उठानी शुरू कर दी। तो ये चीज जो है वो यहाँ पर हमारे पास में Education system में कहा गया था। तो आपके लिए एग्जाम में जो क्वेश्चन पूछा गया वो ये पूछा गया कि भाई बताओ 3 लैंग्वेज कॉन्सेप्ट जो है वो कहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया था। तो आपको पता होना चाहिए लोअर सेकेंडरी लेवल पर। लोअर सेकेंडरी लेवल किसको बोलते हैं? 9th और 10th को बोलते हैं। यहाँ पर 3 लैंग्वेज में मदर टंग थी हमारे पास में, इंग्लिश थी और 1 अदर हमारे पास में हो गई थी। तो ये सब चीजें आपके लिए जाननी बहुत जरूरी थी, मैंने आपको ब्रीफिंग करके बता दिया है। नेट पे जब आप मैटर पढ़ने जाओगे तो आपको अथाह मैटर मिल जाएगा, ठीक है, दुनिया जहान का मैटर आपके लिए बिखरा हुआ मिलेगा। कुछ आपको विकीपीडिया पे मिलेगा, कुछ अन्य वेबसाइट्स पर मिलेगा, कुछ बुक के अंदर मिलेगा, कुछ कहीं मिलेगा, कुछ कहीं मिलेगा। तो ऐसे में उस बिखरे हुए को आपको मेहनत ना करनी पड़े, इसीलिए मैं आपके लिए मेहनत करके आया हूँ। और मेरे पास में एक खास बात क्या है कि मैं आपके लिए नेट के एग्जाम के लिए आज की चीजें लेकर आऊंगा। आप पढ़ोगे तो आपको दायरा नहीं पता होगा कि कहाँ तक आपने रुकना है, कहाँ तक आपने पढ़ना है, कौन सा दायरा आपके लिए सीमित किया गया। तो मुझे उस चीज का पता था, तो मैं आपके लिए मेहनत करके लाया हूँ, ठीक है ना डियर। तो इस मेहनत को देखते हुए आप लाइक जरूर कर दीजिएगा। आगे की ओर बढ़ते हैं तो हमारे पास में है हायर सेकेंडरी लेवल 11th और 12th। इसका दूसरा नाम क्या था जल्दी से कमेंट बॉक्स में बता दो, पिछले पेज पे मैंने आपको बताया था। 2 लैंग्वेज हमारे पास में है, 1 modern Indian language and 1 another, ठीक है ना। ये खैर आपके लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं थी। तो ये था आपके लिए लेक्चर डियर। हाँ जी, और अब यहाँ पर आप लोगों को बता दूं कि हमारे चैनल ने आप लोगों के लिए पेटीएम नंबर लॉन्च कर दिया है। और अगर आपको लगता है 1% भी कि आपके लिए इस चैनल ने कुछ किया है, आपको कुछ सिखाया है, तो आप इन नंबर्स पे जरूर कंट्रीब्यूट कीजिएगा। 8114476310 ये हमारा पेटीएम नंबर है। और यूपीआई आईडी हमारे पास में है amanvanUPI@PNB। और अगर आप पेटीएम यूज नहीं करते हैं तो बेसिकली यूपीआई आईडी के थ्रू भी आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। गूगल पे में हमारे पास में इसका ऑप्शन मौजूद है और अन्य एप्लीकेशन पर भी इसका ऑप्शन मौजूद रहता है। तो अभी तक काफी स्टूडेंट ने इसमें कंट्रीब्यूट किया है और कोई भी कंट्रीब्यूशन छोटा बड़ा नहीं होता है, बहुत बढ़िया बात है। और उन सब स्टूडेंट्स के नाम भी हम जल्दी ही अनाउंस करेंगे, हमारे पास में लिस्टिंग हो रही है उन सभी स्टूडेंट्स की। और अभी के लिए तो हमारी पॉलिसी ये नहीं थी कि जो जो कंट्रीब्यूट करते हैं उनका नाम लेते जाएं, कोई बात नहीं, आने वाले टाइम में सब चीज़ किया जाएगा। आखिरकार उन्हें भी अप्रिशिएशन की जरूरत है, उन्हें भी अप्रिशिएट किया जाना चाहिए। और जो चैनल के साथ में काम कर रहे हैं वॉलंटियर्स वगैरह, उनका भी यही मानना है। तो बहुत बढ़िया जी। और अगर आपको लगता है कि जी हाँ इस चैनल ने आपके लिए कुछ किया है तो आप कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। यहाँ पे फेसबुक पे आपके लिए हर दिन MCQ share किए जा रहे हैं, उनको आप जरूर अटेम्प्ट कीजिए, आपकी तैयारी और बेहतर हो उसके Paper-1 के भी, Paper-2 के भी। टेलीग्राम पे आपके लिए क्विज वगैरह शेयर की जा रही है। आज आपके लिए दो दो क्विज लाई गई थी, दोपहर को 2 बजे, शाम को 8 बजे। और इस क्विज में आपका क्या स्कोर रहता है इसको देखने के लिए मैं इस चैट ग्रुप के अंदर भी आता हूँ। कोई डाउट होता है तो उस चैट ग्रुप के अंदर मैं इसके बारे में डिस्कशन करता हूँ, स्टूडेंट आपस में डिस्कस करते हैं। और मुझे तो कम ही जरूरत पड़ती है, स्टूडेंट ही आपस में डिस्कस करके मैक्सिमम क्वेश्चन के आंसर निकाल लेते हैं और कोई यहाँ पर चिंता नहीं है। और जो इनकी तैयारी है वो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन चल रही है, मुझे बहुत अच्छा लगता है। और स्कोर जो है लगभग इनका फुल ही आता है, मतलब अगर क्विज के अंदर जैसे आज 29 क्वेश्चन की क्विज थी तो सभी के 29 ही आए हैं, मतलब सभी के अंदर नहीं, मैक्सिमम लोगों के 29 ही आए हैं, लेकिन मैक्सिमम स्टूडेंट जो है वो 25 से 29 के बीच में थे। कोई भी ऐसा स्टूडेंट नहीं था जिसके कम नंबर थे। ऐसे ही प्रीवियस वाली क्विजेज की बात करते हैं तो वहां पर भी स्टूडेंट के इतने अच्छे नंबर आते हैं, तो उसे देखकर बेसिकली मुझे बहुत अच्छा लगता है कि चलो जी इस चैनल के साथ में जो स्टूडेंट जुड़े हुए हैं उनका बहुत अच्छा स्कोर आ रहा है। और किसी भी क्वेश्चन के अंदर डाउट होता है तो वो मुझे भेज देते हैं और मैं उनको आंसर भेज देता हूँ, पर्सनली भेज देते हैं, कई बार ग्रुप में शेयर कर देते हैं। तो खैर वो सब सुविधा तो इनके लिए है ही। तो ये एक स्पेशल ग्रुप है बेसिकली, और लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट हमने यहाँ पर रख रखे हैं, क्योंकि हर एक के बस की बात नहीं होती है JRF लाना, तो लिमिटेड नंबर ऑफ स्टूडेंट हमने चुनिंदा यहाँ पर रख रखे हैं। अगर आप इसका हिस्सा बनना चाहते हैं तो ऊपर दिए गए व्हाट्सअप नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, ठीक है ना। तो इसी के साथ मैं आज के लेक्चर में कंप्लीट कर देता हूँ। लेक्चर आपको कैसा लगा जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में बता देंगे। 73वें दिन की स्टडी हमने कंप्लीट कर दी है। अभी तक के लेक्चर अगर आपने नहीं देखे हैं, यानी 72 क्लासेज अगर आपने नहीं लगाए थे, तो इन सब क्लासेज को मैंने आपकी सुविधा के लिए प्लेलिस्ट में डाल दिया और उस प्लेलिस्ट का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में गिवन है, तो आप जरूर देख लीजिएगा। Paper-2 के भी फ्री ऑफ कॉस्ट कोचिंग दी जा रही है, उसके भी सभी लेक्चर्स को मैंने प्लेलिस्ट में डाल दिया है। तो कोठारी कमीशन आपके लिए जरूरी था और ये मैंने आपको अलग से करवा दिया है। इस वीडियो को देखने सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर आप सवाल जवाब हो तो आप कमेंट बॉक्स में मत भूलिएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, हाँ शेयर भी जरूर कीजिएगा सभी फेसबुक और व्हाट्सएप के एजुकेशन ग्रुप में जितने भी आप लोगों के पास अवेलेबल है उनमें, ताकि ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट हमारे सारे चैनल जुड़ पाए और ऐसे ही लाइव लेक्चर का या फिर प्रीमियर का हर दिन फ्री ऑफ कॉस्ट फायदा ले पाए। इस वीडियो को देखने से बहुत बहुत धन्यवाद। See you tomorrow at the rate 9 PM only on A.B Guruji. जय हिंद, जय भारत।